दोस्तों, पराठे तो आपने बहुत खाए होंगे, एक से बढ़ के एक पराठा खाया होगा, लेकिन आज तक weight loss paratha नहीं खाया होगा और ना ही सुना होगा। सुना भी होगा तो बनाया नहीं होगा। तो दोस्तों, मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए weight loss paratha. तो weight loss paratha कैसे बनाएंगे, किस चीज़ से बनाएंगे, थंबनेल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ लास्ट तक, स्किप मत कीजिए, पूरी वीडियो देखिए और इंजॉय कीजिए और अपना वेट लूज़ कीजिए पराठे खाते खाते। तो चलिए। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Rashmi और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi. दोस्तों, weight loss कर रहे हैं तो पराठे खाने का मन है, लेकिन पराठे नहीं खा सकते, डर है कि वेट बढ़ जाएगा। तो आप लोगों के लिए मैं लेकर आई हूँ एक आसान सा तरीका कि पराठे भी खा सकते हैं और वेट भी नहीं बढ़ेगा। तो कैसे होगा ये सब कुछ, चलिए देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर बनाए हैं थोड़े से स्प्राउट्स। ये देखिए कितने अच्छे स्प्राउट निकले हैं। मैंने ये नए तरीके से निकाले हैं। ये स्टेनर में मैंने रख दिए थे भिगोकर और उसको एक भगोने में रख दिया था, ऊपर से ढका था एक कपड़ा और उसके ऊपर से ढक दिया था एक ढक्कन। तो सुबह जब देखा तो इतने अच्छे स्प्राउट इसमें निकल चुके थे। तो अब ये खाने के लिए एकदम रेडी हैं। मैंने इनको धोकर साफ़ कर लिया है, क्योंकि जब स्प्राउट निकलते हैं तो उन्हें धोना भी ज़रूरी होता है। और मैंने यहाँ पर लिया है एक स्कूप ओट्स। ये हमें दो स्कूप लेना है, अभी मैंने एक लिया है और इसका बनाना है हमें आटा। तो मिक्सी के जार में हमने डालकर इसका बना लिया है आटा। ये देखिए बिल्कुल एकदम फाइन आटा बना है। तो हम इसी का यूज़ करने वाले हैं और एक हेल्दी से पराठे बनाएंगे। अब उसी जार में हम दो बाउल ले लेंगे स्प्राउट और इसमें हम थोड़े से और चीज़ें डालेंगे, जैसे कि लहसुन डालेंगे थोड़ा सा और डालेंगे इसमें दो से तीन या चार हरी मिर्च तोड़कर डालेंगे। ये देखिए हरी मिर्च और लहसुन जब डाल के इसमें पीसते हैं ना तो बहुत अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी एकदम बढ़िया सा आता है। तो बिना पानी के हम इसको पीस लेंगे। ये देखिए हमने इसको पीस लिया है बिना पानी डाले, इसमें पानी नहीं डाला है। ये थोड़ा-थोड़ा बारीक है और थोड़ा-थोड़ा दरदरा है, इस तरीके का हमें ये पीसना है। तो ये देखिए कितना एकदम कंसिस्टेंसी इसकी इस तरीके की होनी चाहिए। तो इसको हम निकाल लेते हैं एक बाउल में जिसमें हम आटा गूंदेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने ओट्स का आटा बनाकर रखा है। पहले हम आधा डालेंगे, फिर इसको मिक्स करेंगे और पानी का यूज़ नहीं करेंगे, अगर ज़रूरत लगेगी तब करेंगे। तो उससे पहले हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक और डाल देंगे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन को हम क्रश करके इस तरीके से डालेंगे, डायरेक्ट नहीं डालेंगे क्रश करके। पहले क्या करेंगे, हम इसको साफ़ कर लेंगे, अपनी दोनों हथेलियों पर रखकर थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे से फूंक मारेंगे इस तरह क्रश करके।
देखिए इस तरीके से हम इसमें फूंक मारते जाएंगे और इस तरह अलट पलट करते जाएंगे, तो इससे क्या होगा, ये एकदम क्लियर हो जाएगी, बिल्कुल क्लीन हो जाएगी। फिर हम इसको डाल देंगे अपने इस सामान में। बस डायरेक्ट नहीं डालना है हमें क्रश करके अजवाइन, बस इस बात का ध्यान रखें। और फिर डाल देंगे इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है डालें तो ना डालें। और फिर इसको हम मिक्स कर लेंगे। पानी नहीं डाला अभी तक मैंने, तो अभी इसमें पानी की ज़रूरत है भी नहीं। और बाकी का बचा आटा भी हम इसमें डाल देते हैं। आटा नॉर्मल नहीं है, ओट्स का आटा है ये। तो बस अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बिना पानी डाले। ये देखिए पानी की ज़रूरत हमें बिल्कुल नहीं पड़ी इसमें, और ये ऐसे ही सारा आटा इसमें मिक्स हो गया। ये देखिए अब इसमें हल्का सा पानी का हाथ लगा के एक बार थोड़ा सा इसको इस तरह मल लेते हैं ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि थोड़ा सॉफ्ट होगा तभी ठीक रहेगा। तो ये देखिए हमने इसको सॉफ्ट बना लिया है। अब इसको हम छोड़ देंगे कुछ देर ढककर, ताकि ये थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए और पराठे हमारे ज़्यादा ना फटें, क्योंकि ये एकदम ज़्यादा खस्ता आटा होता है, तो इसलिए पराठे के जो किनार होती हैं वो फट जाती हैं। तो इसलिए हम इसको कुछ देर के लिए इसी तरह छोड़ देंगे ढककर, रेस्ट करने देंगे। ये देखिए 10 से 15 मिनट के बाद हमने इसको खोल लिया है। तो एक बार हम इसको फिर से थोड़ा सा मलेंगे ताकि ये और सॉफ्ट हो जाए। और अब इसकी बना लेंगे हम लोइयाँ इस तरीके से। ये देखिए आटे को रखेंगे हम इधर और इसकी बनाएंगे हम लोइयाँ। तो 3 पराठे तैयार होंगे मेरे ये बनकर। ज़्यादा नहीं लें एक बार में, जितने आपको खाना है उतने ही लें। और देखिए हमारी ये लोई बनकर तैयार हो गई है। इसके पराठे ज़रा बहुत ज़्यादा ध्यान से बनाने पड़ते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खस्ता होता है, क्योंकि हमने इसमें स्प्राउट डाली है, दाल है, तो वो बहुत खस्ता होती है। तो ये देखिए तीनों हमारे लोइयाँ बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम इसको बेल लेते हैं। और ये आटा जो मैंने लिया है ये नॉर्मल वाला गेहूं का आटा है जो हम इसमें पलेथन लगा रहे हैं। तो बस इसको हम इस तरीके से बेल लेंगे थोड़ा-थोड़ा पलेथन लगाकर। और पहले इसको थोड़ा इस तरीके से कर ले रहे हैं हम, ताकि जो इसकी किनारे हैं वो ज़्यादा ना फटें, कम फटें। फटेंगी तो ज़रूर, क्योंकि बहुत ज़्यादा खस्ता है ये। तो बस इस तरीके से करना है थोड़ा सा, और बस हमें इसको बेल लेना है। ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना पराठा और ना ही ज़्यादा मोटा, छोटे-छोटे पराठे बनाने हैं हमें इसके। ये देखिए बहुत आसानी से बेल रहा है, चिपक भी नहीं रहा, ऐसा कुछ नहीं है कि ये चिपकेगा। ये देखिए बिल्कुल चिपका नहीं है और बहुत आसानी से बेल गया है। तो चलिए अब इसको हम सेंक लेते हैं। तो पहले से हमने तवा गरम कर लिया है और तवे पर हमने डाल दिया है अपना sprout ka paratha. तो ये देखिए इस पे हम लगाएंगे देसी घी और इसको हम पहले पलट देते हैं। अच्छा मैं बता दूं आपको, अगर आप पराठा बना रहे हैं घर में तो डालडा घी में बिल्कुल ना बनाएं। आप पराठा बना रहे हैं तो फिर आप सरसों के ऑयल में बनाएं, ऑलिव ऑयल में बनाएं या फिर देसी घी में बनाएं। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ देसी घी, थोड़ा लेना है, ज़्यादा भी नहीं, हल्का हल्का बस लगाना है हमें इस पर। ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा।
क्योंकि एक स्पून तो हम पूरे दिन में घी खा ही सकते हैं अगर वेट लॉस कर रहे हैं तब भी, तो इसलिए मैंने देसी घी का यूज़ किया है। तो दूसरी साइड भी हम थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसी तरह से सेंक लेंगे इसको। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और इस तरह से दबा दबा कर हम इसको सेकेंगे तो कितना अच्छा सा कलर आ गया है हमारे पराठे पर। और ये पराठा बहुत हेल्दी है, आप लोग देख ही रहे होंगे कितना हेल्दी है। ओट्स का आटा लिया है हमने इसमें और स्प्राउट लिए हैं और खाने में तो दोस्तों बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये, इतना ज़्यादा खस्ता, घी डालने की भी ज़रूरत नहीं है आटे में। ये देखिए कितने अच्छे से स्पॉट आ गए हैं इस पर। अब उसी तरह हम दूसरा पराठा भी सेंक लेंगे और ये देखिए तीसरा पराठा भी हमारा बिलकर तैयार हो गया है। अच्छा, मैं एक बात बता दूं, ये जो किनारे हमारी थोड़ी थोड़ी फट रही हैं तो उनको इस तरीके से आप ठीक भी कर सकते हैं। अपनी उंगलियों के मदद से इस तरीके से साइडों से दबाते हुए चले जाएं और ऊपर से एक सा करते जाएं तो इसकी जो किनारे होंगी ना वो कम फटेंगी और मतलब एक सा दिखेगा, देखने में भी अच्छा लगेगा। तो ये देखिए हो गया ना एकदम इक्वल। इसकी जो साइड थी वो ज़्यादा फटी भी नहीं है, थोड़ी थोड़ी सी दिख रही हैं, तो इतना तो दिखेंगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए दूसरे पराठे पर भी घी लगा लेते हैं और उसको भी हम सेंक लेते हैं। इसी तरह जैसे हमने पहला पराठा सेंका था, इस तरह घुमाते हुए। नॉन स्टिक पैन लें इसके लिए, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। उसमें क्या होता है पराठा बहुत अच्छे से सिक जाता है और जलता भी नहीं है। तो ये देखिए दूसरा पराठा भी हमारा तैयार हो गया है और सारे पराठे हमने बना लिए हैं। देखिए दोस्तों कितने बेहतरीन लग रहे हैं ये देखने में, हरे भरे से और खाने में इतने टेस्टी, इतने खस्ता होते हैं दोस्तों। सच में आप एक बार अपने घर पे इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बनाकर देखिए। आपका दिल है पराठे खाने का तो ज़रूर पराठे खाइए, लेकिन तरीके से खाइए। इसमें आप मिलाइए स्प्राउट, जिस तरह मैंने बनाए हैं, मेरी तरीके से आप लोग बनाइए एक बार और खाइए, आपको बहुत अच्छे लगेंगे और वेट भी नहीं बढ़ेगा आपका। तो बेफिक्र बेझिझक होकर खा सकते हैं आप ये वाले पराठे, या फिर उसमें कोई दूसरी वेजिटेबल भी मिक्स कर सकते हैं। इस तरीके से खाएं आप पराठे और अपना शौक पूरा कर सकते हैं। और अब तो सर्दियां आ रही हैं, सर्दियों में तो पराठे खाने का कितना दिल करता है, तो क्यों ना इस तरीके से पराठे बनाएं और अपना दिल को मत मारें और पराठे खाएं। तो दोस्तों इसको आप खा सकते हैं दही से, दही की चटनी के साथ या फिर रेड चटनी के साथ। रेड चटनी ना ही खाएं तो अच्छा है, क्योंकि जब वेट लूज़ कर रहे होते हैं तो चटनी को मतलब मिर्च ज़्यादा खाते नहीं हैं। बस दही की चटनी ले लें आप, या फिर दही ले लें साथ में, तो खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अभी तो मैंने ये रेड वाली चटनी ली है तो इससे भी बहुत अच्छा लग रहा है। जो वेट लॉस नहीं कर रहे तो वो ऐसे भी खा सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी? अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक ज़रूर कर दीजिए मेरी मोटिवेशन के लिए, और अपनी फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और अपनी सिस्टर रश्मि को सपोर्ट कीजिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।